J and K bank associate and PO exam का फ्री बैच ज्वाइन करने के लिए पहले इंस्टॉल करें JKSSB online tutorial Android app from Play Store. को इंस्टॉल करने के बाद ऐप को ओपन करिए। ओपन करने के बाद बैच पे क्लिक करिए। बैच पे क्लिक करने के बाद इस प्लस आइकन पे क्लिक करिए और यहाँ पर आपको बैच कोड प्लेस करना है और बैच कोड है jk bank. ये jk bank सारा स्मॉल लेटर में आएगा और इसमें कोई भी गैप नहीं है। ये बैच कोड प्लेस करने के बाद आपको सिंपल ओके पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपकी रिक्वेस्ट हमारे पास आ जाएगी। हम यहाँ से अप्रूव कर देंगे और आप हमारे free J and K bank associate and PO batch में ऐड हो जाओगे।
हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? So today session we are start with DI, जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी। सो बहुत टाइम से आप बोल रहे थे सर डीआई करवा दो, डीआई करवा दो। सो फाइनली आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैंने आपको बोला था परसेंटेज का बेसिक देख के आओगे, तो आज की क्लास में मैं आपको बताऊंगा डीआई के बेसिक कौन-कौन से टाइप हम पढ़ने वाले हैं, प्लस इसके अंदर परसेंटेज का, रेशियो का और एवरेज का क्या रोल होने वाला है और कुछ बेसिक क्वेश्चन। तो सबसे पहले मैं परसेंटेज का आपको रिवाइज करवाना चाहता हूँ। हमने परसेंटेज क्यों इतनी डीप में, इतनी डेप्थ में जाके पढ़ा था, क्योंकि इसकी नीड हमें अब पड़ने वाली है। जैसे मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करवाता हूँ, तो वन बाई टू की अगर मैं बोलूँ परसेंटेज वैल्यू, वन बाई टू की परसेंटेज वैल्यू बोलूँ तो आपने हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होता है किसी भी नंबर को। तो इसको बेसिकली मैं बोलूँगा hundred by two means fifty percent. मतलब कोई भी नंबर को अगर मुझे परसेंटेज बनाना है तो मल्टीप्लाई हंड्रेड करना पड़ता है, ये आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो। वन बाई थ्री की क्या होगी परसेंटेज, तो मल्टीप्लाई सौ हो गया दिमाग के अंदर, ठीक है। अब कितना आ गया, थर्टी थ्री वन बाई थ्री, क्योंकि हंड्रेड को तीन से डिवाइड करोगे तो थर्टी थ्री के साथ नाइन्टी नाइन और बचा ऊपर एक और नीचे तीन आएगा। इसको मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ thirty three point three three percentage. उसके बाद बोलूँ वन बाई फोर, जैसे मल्टीप्लाई हंड्रेड करा तो हंड्रेड बाई फोर बना, हो गया ट्वेंटी फाइव। फिर उसके बाद वन बाई फाइव कितना हो गया twenty percent, and one by six important है, कितना हो गया sixteen two by three percent. क्योंकि मल्टीप्लाई हंड्रेड करा तो उसका क्या हो गया हंड्रेड बाई सिक्स, और हंड्रेड को सिक्स से डिवाइड करा सोलह मल्टीप्लाई छः नाइन्टी सिक्स, बचे चार, और वो फोर बाई सिक्स को जब मैंने काटा टू बाई थ्री आ गया। इसको ऐसे ही बोल सकता हूँ सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंटेज, ठीक है। उसके बाद वन बाई सेवन हमने पढ़ा था fourteen two by seven percent, ऐसे ही बोल सकता हूँ fourteen point twenty eight percent. One by eight पढ़ा था ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। हाँ, और मैं आपको बता दूं आपको समा डिजिट कहाँ कहाँ नहीं लगाना है। एक तो इसमें नहीं लगेगा, क्यों? क्योंकि ये थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री एक अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू है, ना कि एग्जैक्ट वैल्यू है, क्योंकि ये thirty three point three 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 आगे कंटिन्यू चलता जाएगा, इसलिए मैं इसकी अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू नहीं बता सकता। यहाँ लगा सकते हो, यहाँ लगा सकते हो। वन बाई सिक्स पे भी आपको नहीं लगाना, वन बाई सेवन पे भी आपको नहीं लगाना है, वन बाई एट पे आप लगा सकते हो अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू, ठीक है। बारह पॉइंट पाँच परसेंट ऐसे बोल सकता हूँ, twelve one by two percent. Next one by nine कितना आ गया, eleven one by nine percent, और इसको मैं बोल सकता हूँ eleven point eleven percent. One by ten का हो गया आपका ten percent, one by eleven का हो गया नाइन वन बाई इलेवन, क्योंकि जब मैंने मल्टीप्लाई हंड्रेड करा तो हंड्रेड को इलेवन से डिवाइड करना था, nine multiply eleven ninety nine, एक बच गया और नीचे आ गया इलेवन, ठीक है। ओके, वन बाई ट्वेल्व का आठ मल्टीप्लाई ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स बचे चार, नीचे आ गया ट्वेल्व, और इसको फिर से शॉर्ट करा तो आठ एक बटे तीन, इसको ऐसे ही बोल सकता हूँ एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंटेज। ये मैं इसलिए लिखवा रहा हूँ क्योंकि इसकी अभी इंपॉर्टेंस पढ़ने वाली है आपकी डीआई में। और डीआई बिल्कुल सिंपल है, आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है डीआई में, परसेंटेज आपको आता है, रेशियो आपको आता है, एवरेज आपको आता है, बस यही होती है डीआई, मेनली डीआई यही आएगा आपको। और जब मेंस पे जाओगे उसमें आपको चैप्टर बेस पे डीआई आएगा, जैसे प्रोबेबिलिटी के बेस पे डीआई आ जाएगा, टाइम एंड वर्क के बेस पे डीआई आ जाएगा। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। वन बाई थर्टीन, वन बाई थर्टीन कितना होता है, तेरह मल्टीप्लाई किसके साथ करें, सात के साथ, नाइन्टी वन बच गए नाइन, ऊपर आ गया थर्टीन। अगर इसको पॉइंटों में लिखूं तो seven point seven zero, seven point seven zero. चलो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट फ्रैक्शन है वन बाई फोर्टीन, तो क्या होगा एक साथ seven multiply fourteen ninety eight बच के दो, ऊपर दो, नीचे चौदह आ गया एक बटे सात। इसको आप ऐसे ही बोल सकते हो seven point one four. One by fifteen जो कि इम्पोर्टेंट है, क्या था, नब्बे पंद्रह छः नब्बे बच के दो थ्री, ऐसे बोल सकते हो six point six six percentage. One by sixteen very very important, क्या था इसका, छः मल्टी बाई सिक्सटीन नाइन्टी सिक्स बच के चार और वन बाई फोर, ऐसे बोल सकते हो six point two five. One by seventeen, सत्रह मल्टी बाई पाँच एट्टी फाइव, ऊपर बच के फिफ्टीन, नीचे बच के सेवनटीन। और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी आपकी, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी आपकी, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होगी फाइव पॉइंट एट एट एट, ठीक है। वन बाई एटीन इसकी फ्रैक्शन वैल्यू इंपॉर्टेंट है five point five five.
वन बाई नाइनटीन देख लो, इसकी है फाइव पॉइंट, ऐसे कर लो, आगे आपका उन्नीस मल्टीप्लाई पाँच, एट्टी फाइव बच के फिफ्टीन, ऊपर नीचे आ गया नाइनटीन, ठीक है, ये आ गया। अगर मैं नेक्स्ट बात करूँ, नेक्स्ट देखो एक बार इसी की फ्रैक्शन एक बार पॉइंट भी देख लो कितना है, फाइव पॉइंट टू फाइव होता है इसका, two five two, and last one is one by twenty, इसका कितना होता है पाँच परसेंट। तो ये मैंने आपको सिर्फ लिख के बताया ताकि अगर बच्चों ने नहीं देखा है तो वो थोड़ा सा उसके दिमाग में आ जाए, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या था, एक तो आपका था वन बाई फिफ्टीन जिसका होता है आपका <coughs> सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, और वन बाई सिक्सटीन था जिसका था सिक्स पॉइंट टू फाइव, या ऐसे बोल सकते हो सिक्स टू बाई थ्री, या इसको ऐसे बोल सकते हो सिक्स वन बाई फोर। एक इंपॉर्टेंट था आपका one by eighteen, one by eighteen, हाँ ये था फाइव पॉइंट फाइव फाइव। तो ये मैंने आपको करवाए थे और बाकी आप खुद देख लेना। अब और इसमें क्या हमारा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, देखो इंपॉर्टेंट पोर्शन एक ये रहेगा, किसी भी नंबर का परसेंटेज निकालना। जैसे मैं इसका बोलता दस परसेंट निकालो तो दस परसेंट के लिए एक जीरो हट जाता है, सीधा बोलोगे टू हंड्रेड। ये चीज़ें बहुत मैटर करेंगी अभी डी आई के अंदर, इसलिए मैंने आपको बेसिक जो तीन चार क्लासेस के अंदर मैंने आपको अलग अलग वैल्यू लेके उसकी डिवीजन करना, मल्टीप्लिकेशन करना, कैसे बड़े बड़े नंबरों का परसेंटेज निकालना, हर एक तरीके से सिखाया था। जैसे मैं बोलता हूँ वन टू फाइव, इसका निकालो फिफ्टीन परसेंट, चलो दो जीरो लगाते हैं, इसका निकालो फिफ्टीन परसेंट, क्या करोगे पहले दस परसेंट निकालोगे, एक जीरो हट गया, फिर पाँच परसेंट मतलब दस परसेंट का भी आधा, जैसे इसी का देखते हैं, जैसे इसका फिफ्टीन परसेंट बताओ एक बार, इसका फिफ्टीन परसेंट, दस परसेंट कितना होगा टू हंड्रेड। अब दस परसेंट अगर टू हंड्रेड है तो पाँच कितना होगा, दस परसेंट का आधा तो टू हंड्रेड का आधा हंड्रेड, मतलब पाँच परसेंट एक्स्ट्रा आएगा हंड्रेड, कितना आंसर हो गया थ्री हंड्रेड। सेम इसमें भी करोगे, दस परसेंट कितना हो गया, दस परसेंट हो गया वन टू फाइव जीरो, और पाँच परसेंट में इसका आधा, दो से डिवाइड करोगे सात एक दो, फिर आ गया पाँच, तो दोनों कर दो ऐड, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, पाँच सात तीन एक दो। तो ये है आपका फिफ्टीन परसेंट। ये आपके दिमाग के अंदर चलनी चाहिए ये सारी चीज़ें, मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से करवा चुका हूँ ये सारी। तो बस इसमें यही बताना था, अगर एक परसेंट निकालना हो किसी नंबर का, मैं बोलता हूँ टू हंड्रेड का एक परसेंट निकालो, तो एक परसेंट के लिए दो जीरो हट जाते हैं आगे बीस, तो दो परसेंट कितना होगा फिर, एक परसेंट अगर बीस है तो दो परसेंट कितना होगा चालीस हो जाएगा। तो ये वाली अप्रोच हम काफ़ी जगह इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने आपको एडिशन बताए थे, उसके बाद मैंने आपको एडिशन बताए थे कैसे करते हैं। जैसे इसको प्लस करना हो <clears throat> तीन दो पाँच पचास हो गया, पचास फिफ्टी सेवन और चार सिक्सटी वन, मैं बोलता हूँ इसको ऐड करते हैं, कितना हो गया? टू फाइव सेवन, कितना हो गया? सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड दस हो गया, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड और ये जीरो, ठीक है, एट हंड्रेड पूरा हो गया। आगे देखो एक दो एट जीरो टू, तो एडिशन मैं आपको सिखा चुका हूँ, डिफरेंस आपको सिखा चुका हूँ। हाँ चलो मल्टीप्लाई देखते हैं एक बार। ये मैं आपको करवा नहीं रहा हूँ, सिर्फ रिवाइज करवा रहा हूँ जो मैंने आपको करवाया है। थोड़ा थोड़ा इन चीज़ों को देख लेना आपने जो पढ़ा है। मल्टीप्लाई मैंने कैसे करवाए थे, जैसे मान लो इसको करना है, एक मल्टीप्लाई सात कितना हो गया सेवन, मतलब सेवेंटी, और फोर्टीन कितना हो गया एट्टी फोर, मल्टीप्लाई तीन। अब देखो उन्नीस मल्टीप्लाई तीन कितना हो गया फिफ्टी सेवन, मतलब पाँच सौ सत्तर और छः फाइव सेवन सिक्स। तो मैंने पूरा इसको एक ले लिया, इस वाले नंबर के आगे एक डिजिट है, एक जीरो एक्सएल लगाना पड़ेगा। देखो उन्नीस मल्टीप्लाई तीन कितना होता है फाइव फिफ्टी सेवन, एक जीरो लगा दिया कितना हो गया फाइव सेवन जीरो, और लास्ट में कितना है थ्री टू या सिक्स, तो फाइव सेवेंटी सिक्स। मैं बोलता हूँ फिफ्टी सेवन मल्टीप्लाई थ्री कितना हो गया, तीन मल्टीप्लाई पाँच कितना फिफ्टी वन फिफ्टी, वन फिफ्टी और इक्कीस कितना हो गया वन सेवेंटी वन। तो ये वाली चीज़ें मैंने आपको बहुत अच्छे से और डिटेल में करवाई हैं। अब मैं आता हूँ डीआई के ऊपर, आपको कौन कौन से टाइप का डीआई पढ़ना है। सबसे पहले हम जो डिस्कस करेंगे, सबसे पहले नंबर पे वो हम करेंगे, ठीक है, पाई चार्ट पे। अब पाई चार्ट का डीआई क्या होता है, देखो पहली बात तो ये है कि आप डीआई करते क्यों हो और इसकी रिक्वायरमेंट क्यों है। ऐसा क्यों होता है कि आपके बैंकिंग के एग्जाम में डीआई पे ज़्यादा फोकस दिया जाता है। उसकी वजह ये होती है कि आप देखो नंबर ऑफ डाटा आप कलेक्शन करोगे, किसके कॉलम के अंदर किसका पैसा लिखना है, कितना ट्रांजेक्शन हो रहा है, कितना माइनस हो रहा है, कितना प्लस हो रहा है, ये सारी चीज़ें आपको एनालिस करना आनी चाहिए। कैसे इसके परसेंटेज निकलेगी, कितना परसेंट कैसे होगा, प्लस माइनस जल्दी कैसे कर पाओगे, इन चीज़ों को एनालिस कैसे कर पाओगे, नंबरों के साथ कैसे कैलकुलेट कर पाओगे जल्दी। तो ये सारी चीज़ों के लिए आपको डीआई बैंकिंग में ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि हर फील्ड में इसका काम होता है, कहीं ना कहीं आपको डाटा कलेक्शन करना पड़ेगा। तो वो डाटा कलेक्शन के लिए इसकी ज़रूरत होती है, क्योंकि आपको छोटे छोटे सम मल्टीप्लिकेशन डिवीजन आने चाहिए, आपको समझ होनी चाहिए। तो पाई चार्ट कैसे होगा आपका, सबसे पहला टाइप में हम पढ़ेंगे पाई चार्ट। वो ऐसे होगा कि एक सर्कल दे दिया जाएगा, इसमें कुछ आपको डिस्ट्रीब्यूशन दे दी जाएंगे, ठीक है। जैसे बोल देगा मान लो आपने एजुकेशन फील्ड में बीस परसेंट खर्चा करा, फिर इसमें बोल देगा कि एजुकेशन के बाद आपने एंटरटेनमेंट में दस परसेंट खर्चा करा, फिर मान लो इसके अंदर बता दिया उसने, इसके बाद उसने बोला कि इसकी सेविंग है जो आपकी सेविंग है आपकी बीस परसेंट। फिर मान लो आपको बोल देगा कि आपका जो फूड पे खर्चा है वो है आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब लास्ट जो बच गया मान लो ये है आपका एजुकेशन पे खर्चा, पहले भी एजुकेशन था ना, चलो इसको एक को चेंज कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, एक को चेंज कर लेते हैं।
चलो इसको हम क्या रख देते हैं, एजुकेशन के बजाय हम इसको रख देते हैं, मान लो उसने चैरिटी के अंदर डाल दिया, ठीक है, पैसा कुछ चैरिटी में डोनेट कर दिया, तो ये आपको इस तरह से बोल देगा कितना किया होगा, देखो 25 20 20 50, ये भी कितना होगा 25%। तो मतलब एक टोटल कुछ भी हो सकता है, टोटल अमाउंट हो सकता है, किसी स्कूल का कुछ हो सकता है कि इतने स्कूल में इतने बच्चे हैं जिसके ये ये सब्जेक्ट में इतने इतने बच्चे परसेंटेज हैं, ठीक है। मैं आपको सबसे पहले डीआई इसमें पाई चार्ट में ऐसा आता है, एक डीआई होगा, ये दो, दो डीआई कंपेयर करके आपको डाटा निकालना है, ठीक है, दो, दो डीआई को कंपेयर करके आपको डाटा निकालना है। बट मैं पहले आपको एक डीआई से आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ कि डीआई में किस तरीके से आपको क्या-क्या चीज़ों पे ध्यान रखना है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे टोटल हमेशा कितना होगा 100%, टोटल कितना होगा 100%। इसके अंदर आपको क्या करना है, जैसे मैं बोल देता हूँ, मान लो यही क्वेश्चन है, मैं बोलता हूँ कि टोटल आपकी जो सैलरी है वो मान लो 10,000 है, कितनी आपकी 10,000। और मैं आपको बोलता हूँ बताओ कि उसने एजुकेशन एंड फूड पे कितना खर्चा करा, एजुकेशन एंड फूड पे कितना खर्चा करा, तो आप बोलोगे 20% एजुकेशन में खर्चा करा और फूड पे 25, इस इट मीन्स कि 45% की वैल्यू मुझे निकालनी है। अच्छा, आपको कुछ ना कुछ गिवन दिया होगा, हो सकता है वो बीच में बोल देगा कि एजुकेशन में इतना खर्चा हो रहा है, बताओ टोटल सैलरी कितनी होगी, बताओ फूड पे कितना खर्चा करेगा, तो कुछ भी बोल सकता है। ये कंपैरिजन मैंने आपको करवाए हैं। आप देखो 100 की वैल्यू आप उसने दे रखी है, टोटल की आपकी परसेंटेज में 100 है, लेकिन एक्चुअल में कितना वो 10,000। अब मुझे यहाँ से निकालना 45%, बताओ 45 कैसे निकालोगे, तो 45 निकालने का तरीका ये होगा कि ये 100 आ जाएगा नीचे, मतलब 1% निकालोगे तो 100 नीचे चला जाएगा, और मल्टीप्लाई क्या करना 45%, तो मल्टीप्लाई 45 कर दो, हो गया 45, मल्टीप्लाई 45, दो जीरो कट गए, 45 मल्टीप्लाई ये हो गया 45,000, सॉरी 4500। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन निकाल सकते हो। एक बार मैं फिर से इसको रिवाइज कर देता हूँ, देखो एक बार, जैसे टोटल सैलरी थी उसकी कितनी 10,000, कितनी थी 10,000। उसने बोला था एजुकेशन और फूड पे मुझे बताओ कितना खर्चा हुआ। आपने बोला कि सर टोटल तो उसका 45% हो रहा है, आपका 45। तो इसको बेसिक से अगर निकालोगे, सबसे बेसिक इसका ये रहेगा कि आपको पता है टोटल 100% जो उसकी इनकम है, तो पैसों में कितनी है वो 10,000। इस तरह से कंपेयर किया जाता है डाटा। फिर आप एक स्टेप ऐसे निकालते हो, यहाँ से 1% निकालते हो, उसको आप बोलते हो 10,000, नीचे जो भी होगा 100 नीचे आ जाएगा। फिर जिसको निकालना उसको मल्टीप्लाई करते हो, 45 निकालना तो 45 से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पे भी ऐसा आएगा।
यहाँ पे 45 से मल्टीप्लाई हो जाएगा। मतलब बेसिक सी बात ये है कि मैं आपको पहले भी सिखा चुका हूँ कि जो भी कुछ निकालना है उससे आपको फाइनल मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो आप डायरेक्टली ये चीज़ लिखोगे, आप डायरेक्टली ये चीज़ लिखोगे। और हाँ, डीआई के अंदर आपका अप्रोक्सीमेशन और सम ऑफ डिजिट ये सब कुछ बहुत मैटर करेगा, ठीक है। मल्टीपल कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। अब मुझे इतनी बात पता थी कि जब मुझे 45 निकालना है तो 45 कैसे निकलेगा। मैंने सीधा देखा कि 1000 टोटल था, लेकिन आपका टोटल 100 है और जो निकालना उसे मल्टीप्लाई कर दो, ये होगा आपका आंसर, ठीक है, ये होगा आपका आंसर। एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, चलो 10,000 टोटल था, आपका टोटल 100 था, निकालना था 45। अब मेरा आंसर जो भी होगा, ये चीज़ें आपको सीखनी है, ये आपको स्किल अपने अंदर डेवलप करनी है। मैं काफ़ी टाइम से ये चीज़ें आपको सिखा भी रहा हूँ पूरे अर्थमेटिक के अंदर। अब पहली बात तो मैं इसको कैलकुलेट तो कर ही सकता हूँ, ये तो बिल्कुल बेसिक डाटा इसलिए आप कर सकते हो। दूसरी बात, यहाँ पे क्या आ रहा था 45, क्या 45 में क्या क्या आता है, 9 आता है, 5 आता है, इसका मतलब मेरा आंसर में 9 आएगा। क्यों? क्योंकि इसका जो अंदर इसके 9 है वो नीचे नहीं कट रहा, वो नीचे नहीं कट रहा, इट मीन्स कि नहीं कट रहा तो ये इसके आंसर में आएगा। आंसर जो भी होगा वो मेरा 9 से कटेगा, आंसर मेरा जो भी होगा वो मेरा 5 से कटेगा। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करेंगी अगर आप डी आई करोगे तो। आप एग्जैक्ट कैलकुलेशन डी आई में नहीं कर सकते, आपको लास्ट डिजिट निकालना पड़ेगा, आपको सम ऑफ डिजिट लगाना पड़ेगा, आपको मल्टीपल कंसेप्ट लगाना पड़ेगा। तो जो जहाँ पे हेल्प देगा उसी का मैं यूज़ करूँगा। तो कितना आ गया आंसर, 4500। देखो ये 9 से भी कट रहा है, ये 5 से भी कट रहा है। दूसरी चीज़ इसमें क्या इंपॉर्टेंट रहती है, एक तो यूनिटरी मेथड ये आपने सीखा हुआ है। देखो दूसरी चीज़ जो इसमें इंपॉर्टेंट रहती है वो ये है कि डाटा को वो कंपेयर करने के लिए बोल सकते हैं। ऐसे देखो, A is what percentage of B, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ए मतलब कोई नंबर देगा कि मान लो कि पहला नंबर दूसरे का कितना परसेंट है, तो कितना परसेंट ऑफ, ऑफ के बाद जो भी आएगा वो नीचे आता है। ए मान लो ए है, किसका पूछा है, बी का, बी के ऊपर और मल्टीप्लाई सो, ये होगा ए इतना परसेंट होगा। जैसे मैं छोटी सी एग्जांपल लेता हूँ, मैं बोलता हूँ बताओ 5 is what percentage of 10। मैंने पूछा 5 10 का कितना परसेंट है, 5 10 का कितना परसेंट है, तो आप बोलोगे 5 किसका, 10 का परसेंटेज है, तो मल्टीप्लाई 100, तो कितना आ गया, एक बटा दो कितना होता है, 50% है। तो what A is what percentage of B, कैसे निकलता है, ए बाई बी मल्टीप्लाई 100। अब मैं बोलूँ B is what percentage of A, यही मैं बोल दूँ B is What percentage of A, तो ऑफ के बाद जो लगेगा वो नीचे आएगा ए। तो पूछा क्या है, बी ए का कितना परसेंट मल्टीप्लाई सौ। तो ये बेसिक सी बात आपको पता ही होगा, ठीक है, परसेंटेज कैसे निकलती है। मैं आपको यही बोल रहा हूँ कि देखो ये चीज़ें मैंने आपको करवाई हैं, ये सिर्फ थोड़े थोड़े आपको हिंट बता रहा हूँ कि हमें क्या क्या यूज़ करना है, और बिल्कुल स्लो स्लो बताऊंगा, ठीक है। मैं बोलूँ भाई बच्चा बताओ पच्चीस हंड्रेड का कितना परसेंटेज है, पच्चीस what percentage of hundred, आप बोलोगे पच्चीस किसका, हंड्रेड का, तो पच्चीस परसेंट ही होगा, क्योंकि किसी भी हंड्रेड का कितना परसेंट निकालो वही आंसर होता है। एक तो ऐसे क्वेश्चन होगा कि पूछ लेगा बताओ ए का खर्चा बी का कितना परसेंट है। सबसे पहली बात, जब भी वो परसेंटेज पूछेगा आपसे, जब भी वो परसेंटेज पूछेगा कितना परसेंट होगा, आपको रियल डाटा नहीं लेना है, चाहे वो एक लाख दिया हो, चाहे टोटल दस लाख दिया हो, चाहे पचास लाख दिया हो, आपको अपने परसेंटेज से काम चल जाएगा। अगर वो आपसे पूछता है रेशियो में, तो भी आप रियल डाटा का यूज़ ना भी करो तो भी चल जाएगा। जब भी आपको परसेंटेज चेंज पूछे तो आपको रियल डाटा का यूज़ नहीं करना है, मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा इसको। रेशियो के अंदर भी आपको रियल डाटा नहीं उठाना है, और यही होता है डीआई में पाँच में से तीन क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं जिसमें डाटा का यूज़ होता ही नहीं है। परसेंटेज चेंज पूछेगा, जो फिक्स पैटर्न के क्वेश्चन मैं वो बता रहा हूँ। और one of the most important जिसके बेस पे दो क्वेश्चन पांच में से होंगे ही होंगे वो होगा इंक्रीज डिक्रीज। जैसे मैं आपको बोलता हूँ इंक्रीज डिक्रीज मोर या लेस, ये आपने परसेंटेज में पढ़ा है, ये मैं आपको परसेंटेज में बहुत अच्छे से करवाया था, इसके क्वेश्चन भी करवाए थे। इसका क्या मतलब है देखो, जैसे मैं बोलता हूँ twenty five is what percent more than by fifty, जैसे मैं बोलता हूँ twenty five is what percentage more than by sixty, मैंने ये बोला कि पच्चीस पचास का कितना परसेंट ज़्यादा है, मतलब पच्चीस पचास से कितना परसेंट ज़्यादा है। यहाँ पे बच्चे हमेशा गलती करते हैं। जैसे मैं आपको डाटे के पास लेके चलता हूँ, जो डाटा था हमारा जो मैंने लिया था, देखो एक बार इसको, ये लिया था डाटा। अब बच्चों को बोलेगा बताओ एजुकेशन पे एंटरटेनमेंट का कितना परसेंट कम या ज़्यादा खर्चा करा। उसने बोला एजुकेशन पे कितना परसेंट उसने कम या ज़्यादा खर्चा करा एज कंपेयर टू किसके, एंटरटेनमेंट के ऊपर। तो आप देखोगे बच्चे ऐसे करते हैं कि टोटल 20 इसका 10 तो 10 परसेंट आंसर लगाएगा और ऑप्शन में बहुत अच्छे से इसको हाईलाइट करके लिखा होगा ऑप्शन नंबर ए, और बच्चा इसको आंसर लगाएगा, घर आके इसके नंबर भी काउंट करेगा और बाद में पता चलेगा कि मेरे तो नंबर ही नहीं बने। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं होता है। ये मैं आपको परसेंटेज में सिखा चुका हूँ। देखो 20 10 का कितना परसेंट ज़्यादा या कम है, मैं बोलूँगा कितना ज़्यादा है, 10 ज़्यादा है, और किससे ज़्यादा है, जिससे भी कंपैरिजन करेगा वो नीचे आएगा। एजुकेशन का आपका एंटरटेनमेंट से कितना ज़्यादा था तो एजुकेशन नीचे आएगा और मल्टीप्लाई 100 करोगे तो परसेंटेज बन जाएगा 100। कितना बन जाएगा, 100%। देखो जो 10 आ रहा था वो 100% एक्चुअली। मैं आपको ऐसा बोलूं कि दोनों में डिफरेंस कितना है, तो डिफरेंस बेटा 10% का ही है। डिफरेंस कितना है, 10% का ही है। अगर मैं बोलूँ डिफरेंस निकालो तो आप सीधा 10% निकालोगे और एक दस हज़ार का 10% कितना होगा, 1000। अगर परसेंटेज में पूछा तो 10% आंसर है। लेकिन अगर मैं पूछ लूँ कितना परसेंट इंक्रीज हुआ या कितना परसेंट डिक्रीज हुआ या कितना परसेंट मोर है, कितना परसेंट लेस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से दो क्वेश्चन बनने ही बनने हैं और पाई चार्ट का एक क्वेश्चन कंफर्म आपके एग्जाम में आना ही आना है। इसको इसी क्लास के अंदर ध्यान से समझ लेना, मैं आपको सिखाना क्या चाह रहा हूँ। मैंने आपको बोला कि आप इसका ध्यान रखना कि डिक्रीज इंक्रीज में क्या फ़र्क होता है। तो अब देखो मैंने पूछा था 25 50 से कितना परसेंट ज़्यादा है, तो मैं बोलूँगा 25 50 से, यहाँ पे देन लगाना, देन के बाद वाला हमेशा नीचे आता है, ऐसे समझ लेना। 25 50 से कितना ज़्यादा है पैसों में, 25 ज़्यादा है, बट मुझे तो परसेंटेज चाहिए, मैं बोलूँगा 25 ज़्यादा है, ये डिफरेंस 25 का है, बट किससे पूछ रहा है, 50 से, तो वन बाई टू कितना परसेंट होता है, 50%। तो ये मल्टीपल सो करने के बाद ही आता है, लेकिन मैंने आपको डायरेक्ट करना सिखाया हुआ है कि आपको लिख के किसी को बताना नहीं है। तो मतलब 50% ज़्यादा था और यहाँ पे जो आपको 25 दिख रहा था वो 50 है। अब कभी-कभी परसेंटेज में देगा, जैसे अभी मैंने क्वेश्चन दिया था आपको कि एजुकेशन पे मान लो 40% है और एंटरटेनमेंट में मान लो 50% है, और बोलेगा क्वेश्चन में बताओ एंटरटेनमेंट एजुकेशन से कितना इंक्रीज हुआ, तो बच्चा ऐसे बोलेगा 10% इंक्रीज हुआ, ये गलत हो जाएगा। इंक्रीज कितना हुआ, यहाँ से 10 का इंक्रीज हुआ, किसके ऊपर, ओरिजिनल के ऊपर, क्योंकि इंक्रीज में जो पहला नंबर होता है उसको बढ़ा के दूसरा लिखा है, तो 40 बढ़ के 50 हुआ है, तो इंक्रीज में किसके ऊपर बढ़ा वो नीचे आता है, तो वन बाई फोर कितना होता है, 25% का इंक्रीज हुआ है।
अगर मैं बोलता बताओ एंटरटेनमेंट पे कितना परसेंट खर्चा ज़्यादा हुआ एज कंपेयर टू एजुकेशन, तो मैं बोलूँगा दस ज़्यादा हुआ किससे, एजुकेशन से, एजुकेशन नीचे आ जाएगा चालीस, तो कितना आएगा पच्चीस परसेंट। अगर मैं बोलूँ बताओ एजुकेशन पे एंटरटेनमेंट से कितना कम खर्चा हुआ या ज़्यादा खर्चा हुआ, मैं देखूंगा एजुकेशन का एंटरटेनमेंट से दस खर्चा कम हुआ है, बट किससे बोल रहा है, एंटरटेनमेंट से। कंपेयर किससे करवा रहा है, एंटरटेनमेंट से, तो एंटरटेनमेंट नीचे आ जाएगा। आंसर कितना आएगा ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, वन बाई फाइव कितना होता है बीस परसेंट। दोबारा से समझो, एक एग्जांपल मैं और ले रहा हूँ। देखो ये मान लो ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। ए पे पच्चीस परसेंट खर्चा हो रहा है, बी पे तीस परसेंट हो रहा है, इस पे भी तीस हो रहा है, और बचा कितना साठ, सेवेंटी, साठ और एट्टी फाइव, फिफ्टी परसेंट। ठीक है, अब मान लो टोटल उसने दिया मुझे कितना एक लाख, मान लो कितना दिया एक लाख। अब टोटल एक लाख है, ये इसका खर्चा हुआ। क्वेश्चन ऐसे पूछेगा आपसे वो, ये इतने परसेंटेज खर्चा बांट दिया उसने। क्वेश्चन ऐसे पूछेगा बताओ ए को सी से कितना कम मिला या सी ए से कितना ज़्यादा मिला। ठीक है, what is the difference between A and C. तो आप ऐसे बोलोगे डिफरेंस में मोर लेस डिक्रीज इंक्रीज, सीधा कंसेप्ट नहीं यूज होता, सीधा बोलोगे डिफरेंस कितना है पाँच परसेंट का, इसका मतलब पाँच परसेंट का फर्क है। तो इसका पाँच परसेंट कितना होगा टोटल का, क्योंकि ये सारा टोटल का है, पाँच परसेंट कितना होगा टोटल का, दस परसेंट होगा दस हज़ार, पाँच परसेंट होगा पाँच हज़ार, इसका आंसर आ जाएगा। अब मैं इसी को दूसरे तरीके से भी कर सकता था, आपको मैंने डिफरेंस पूछा था, कुछ बच्चे इसको ऐसे भी करेंगे, पहले इसका पच्चीस परसेंट निकालेंगे, इसका पच्चीस परसेंट कितना होगा पच्चीस हज़ार, और तीस परसेंट कितना होगा फिर सी तीस हज़ार, फिर दोनों में डिफरेंस निकालेंगे कितना आया, डिफरेंस कितना आया आपका पाँच हज़ार, तो भी वही आएगा। मतलब बताना मैं आपको, ये मैं आपको इलेक्शन में सिखाया था, एक बार याद करो, मैंने बोला था मान लो सौ है, एक को मिले सेवेंटी परसेंट, एक को मिले तीस परसेंट वोट, जीतने वाला कितनों से जीता चालीस से। आप ऐसे भी बोल सकते हो सेवेंटी परसेंट निकालो, फिर तीस परसेंट निकालो, फिर डिफरेंस कर दो, या ऐसे ही बोल दो, ये देखो सेवेंटी परसेंट भी इसका निकला, तीस परसेंट भी इसका निकला, जब दोनों का बेस सेम है तो सीधा आप डायरेक्ट इसका डिफरेंस सीधा निकालो उसी का। चाहे तो आप यहाँ से सीधा सौ का चालीस परसेंट निकालो वो चालीस आएगा, या ऐसे निकालो सेवेंटी परसेंट पहले निकालो कितना है सेवेंटी, सौ का तीस परसेंट तीस, दोनों का डिफरेंस कितना है चालीस, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपका बेस सेम है, मतलब दोनों की दोनों नंबर एक ही नंबर के ऊपर कैलकुलेट हो रहे हैं, तो आप डायरेक्टली चीज़ें कर सकते हो, तब आपको रियल डाटा भी कई बार नहीं उठाना पड़ेगा। जब मैं बोलता हूँ कितना परसेंट ज़्यादा है, अब देखो इसी क्वेश्चन को बनाना हो तो वो ऐसे भी बनाएगा बच्चा, कुछ बच्चे इसको ऐसे भी बनाएंगे, देखो एक बार, कुछ बच्चे एच ऐसे भी बनाएंगे, वो बोलेंगे कि पहले निकालो पच्चीस परसेंट, बोलेंगे पच्चीस हज़ार, फिर बोलेगा तीस परसेंट, तीस हज़ार। तो अगर मैं परसेंटेज बोला कि कितना परसेंट ज़्यादा है सी ए से, तो बच्चा पहले पच्चीस परसेंट निकालेगा, फिर तीस परसेंट निकालेगा, फिर उसने पूछा है कि ए सी से कितना, सी ए से कितना ज़्यादा, तो सी ए से कितना ज़्यादा है पाँच हज़ार। वो बच्चा परसेंटेज निकालेगा, बोलेगा कि पाँच हज़ार ज़्यादा है सी ए से, किससे, ए से, तो ए नीचे आएगा पच्चीस, कट जाएगा ये किसके साथ, एक बटा पाँच, तो मतलब कितना आ गया मेरा बीस परसेंट आंसर आ गया। तो एक बच्चे ने क्या करा, पहले पच्चीस परसेंट निकाला, फिर तीस परसेंट निकाला, फिर उसमें नंबर निकाला पाँच हज़ार, और फिर घूम फिर के परसेंटेज में लेके आया। तो इसको ऐसे ना करके जब आपको पता है ये दोनों का बेस ही सेम है, तो आप डायरेक्ट कर लो कितना, पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट सीधा निकालो, आंसर आ जाएगा तो भी पाँच हज़ार। अगर परसेंटेज चेंज पूछा है कितना परसेंट ज़्यादा है, तो ये तो भी आपको लेने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये रियल डाटा इसी से परसेंटेज चेंज, मैं बोला कि रियल डाटा नहीं लेना आपको। अगर आपको परसेंटेज चेंज पूछा, आप ऐसे सीधा कर दोगे इसको, देखो परसेंटेज चेंज कैसे करोगे, आप बोलोगे पाँच परसेंट ज़्यादा है, उसने बोला था ना किससे, ए से, तो ए नीचे रख दो, दोनों का परसेंटेज परसेंटेज कट जाएगा और दूसरा मल्टीपल सौ करोगे परसेंटेज बनाने के लिए, कितना एक बटा पाँच कितना होता है बीस परसेंट। तो मैंने क्या निकाला था, बीस तो निकाला था। ये छोटी छोटी चीज़ें आपको समझनी है, कहाँ पे आपको परसेंटेज की रियल नंबर उठाने या परसेंटेज निकालने के लिए, या आप डायरेक्ट निकालोगे। जब एक ही पाई चार्ट के अंदर बेस दोनों का सेम हो, आप डिफरेंस सीधा यहाँ से निकाल सकते हो, परसेंटेज कम ज़्यादा सीधा यहाँ से निकाल सकते हो। डिक्रीज इंक्रीज में डिफरेंस सीधा पाँच परसेंट आंसर है। अगर मैं डिक्रीज इंक्रीज बोलूँ तो उसको फिर से फर्दर कंटिन्यू आगे उसको कैलकुलेट करना पड़ेगा। और नीचे किसको रखना है, जिससे भी कंपैरिजन करवाया जाए। जैसे मैं बोलता हूँ मेरे मार्क्स अभिषेक से दस परसेंट ज़्यादा हैं, या मेरे मार्क्स अभिषेक से बीस ज़्यादा हैं, मेरे मार्क्स अभिषेक से बीस ज़्यादा है, मेरी परसेंटेज निकालनी हो कितने ज़्यादा है, तो मेरे मार्क्स जो ज़्यादा ऊपर रखूंगा, नीचे किसको रखूंगा, अभिषेक को, क्योंकि मैं कंपैरिजन किससे करवा रहा हूँ, अभिषेक को। ठीक है, जैसे मैं बोलता हूँ ए बी है आपका हंड्रेड और ये आपका टू हंड्रेड, मैं बोलूँ ए बी से कितना कम है, आप बोलोगे ए बी से हंड्रेड कम है, यहाँ पे कितना कम है हंड्रेड। किससे पूछा था मैंने, बी से, तो बी नीचे रख दो, तो कितना आ गया पचास परसेंट। वही मैं बोलूँ कि बी ए से कितना ज़्यादा है, आप बोलोगे हंड्रेड ज़्यादा है, लेकिन नीचे इस बार कौन रखोगे, ए रखोगे, क्योंकि ए से पूछा है ना, तो कितना आ जाएगा ये हंड्रेड परसेंट ज़्यादा है। देखो दोनों में आंसर चेंज है। तो किससे कंपैरिजन करवा रहा है ये ध्यान से समझना, और सेम डाटा के अंदर कब आपको रियल नंबर की वैल्यू यूज़ करनी है कि नहीं करनी, ये आपको समझ होनी चाहिए। ठीक है, अब मैं छोटा सा क्वेश्चन ले रहा हूँ, इसको एक बार हम सॉल्व करते हैं।
चलो अभी तक मैंने आपको क्या सिखाया कि मान लो आपका ए बी पच्चीस बीस दस, ये परसेंटेज है, ठीक है, बीस परसेंट कितना हो गया, पच्चीस तीस, तीस और बीस फिफ्टी फाइव, तो हो गया फोर्टी फाइव परसेंट। तो ये ए बी सी डी है, ये मान लो ए है, ये बी है, सी है, ये डी है, ठीक है, और टोटल दिया दस हज़ार। अभी तक मैंने आपको ये सिखाया कि ए बी से कितना परसेंट ज़्यादा है, तो ए बी से कितना परसेंट ज़्यादा मतलब मोर की बात हो रही है तो रियल डाटा नहीं उठाना क्योंकि दोनों एक ही नंबर पे कैलकुलेट यहाँ से सीधा निकाल सकते हो। बट ध्यान देना अगर दोनों का बेस सेम हुआ तब ऐसा होगा। मान लो अगर पच्चीस परसेंट दस हज़ार का ना हो के बीस हज़ार का होता और पच्चीस अगला बीस परसेंट दस हज़ार का होता, दोनों का बेस अलग है, डायरेक्ट नहीं कर सकते, फिर आप डायरेक्ट नहीं कर सकते। मतलब यहाँ से डायरेक्ट कर सकते हो क्योंकि रेशियो परसेंटेज ये पूछा, बेस सेम है तो इसको मत लो। यहाँ पे सीधा देखो कितना ज़्यादा है, पाँच ज़्यादा है, किसके ऊपर, बीस के ऊपर। कितना ज़्यादा था, पाँच, किसके ऊपर, बीस से पूछा था, तो कितना आ गया, एक बटा चार, पच्चीस परसेंट ज़्यादा है, तो वो पाँच परसेंट ज़्यादा नहीं, पच्चीस परसेंट ज़्यादा है। मैं डिफरेंस पूछूँ बताओ, सी और बी का डिफरेंस कितना, सीधा बोल दो कितना, दस परसेंट का आंसर आ गया। पैसों में पूछ दूँ तो दस परसेंट सीधा इसका, ये दस परसेंट इसका निकाल दो क्योंकि रियल नंबर ये है दस परसेंट। जब आपको एक्चुअल नंबर चाहिए तब आपको लिखाना पड़ेगा, जब परसेंटेज चाहिए, रेशियो चाहिए, तब आपको रियल नंबर नहीं यूज़ करना। मैं बोलूँ बी सी का दोनों का डिफरेंस कितना है, ना तो उसने मोर पूछा, ना लेस पूछा, ना इंक्रीज पूछा, ना डिक्रीज पूछा, सो नीचे ऊपर किसी को नहीं रखना, सीधा देखो डिफरेंस कितना है, पाँच दस परसेंट। ऐसे निकालो, दस परसेंट निकालो पहले, इसका पच्चीस परसेंट निकालो, दोनों का जो भी आ रहा है दोनों का फर्क निकालो, आंसर आ जाएगा। या डायरेक्ट कर लो, कितना दस परसेंट का डिफरेंस है, तो दस परसेंट कितना इसका, एक हज़ार, ठीक है। अगर मोर लेस पूछे तो सीधा निकाल सकते हो, डिफरेंस पूछे सीधा निकाल सकते हो, ठीक है। अगर नंबर एक्चुअल पूछे तो एक्चुअल भी आप निकाल सकते हो। ये चीज़ आपको सिखाई मैंने अभी तक। ये किसके लिए बता रहा हूँ, जब बेस दोनों का सेम है, दस पच्चीस परसेंट भी इसका है, बीस परसेंट भी, तब अगर दोनों का अलग हो गया फिर ऐसा नहीं होगा। हालांकि आपको एक D I simple pie chart पे कभी नहीं आएगी, आपको दो पाई चार्ट एक साथ कंपेयर करके दिए जाएंगे, बट आपको बेसिक सिखाने के लिए पहले बेसिक अप्रोच पता होना चाहिए। इसके बाद एक बात होती है सेंट्रल एंगल की, वो परसेंटेज को कन्वर्ट कर देगा, ऐसे बोल देगा बताओ find central angle of B, B का सेंट्रल एंगल बताओ क्या होगा। तो सेंट्रल एंगल कैसे निकलता है, एंगल मतलब जैसे आपका टोटल डाटा हंड्रेड परसेंट है, कितना है हंड्रेड परसेंट, अगर परसेंटेज में बोल दूं तो यहाँ से सेंटर एंगल कितना बन रहा है सबका पूरा को कितना बन रहा है थ्री सिक्सटी, पूरा सर्कल का कोई बीच का एंगल टोटल कितना बनता है थ्री सिक्सटी, ठीक है, ये एंगल कितना है थ्री सिक्सटी, परसेंटेज में सौ और डिग्री में तीस, तीन सौ साठ। उसने कौन सा पूछा आपसे, उसने जो भी पूछा पहले आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर हंड्रेड परसेंट तीन सौ साठ डिग्री के बराबर है तो दस परसेंट किसके बराबर होगा, छत्तीस डिग्री। आपको हमेशा ये पता होना चाहिए कि परसेंटेज में जिसको मैं 10 परसेंट बोलता हूँ वो सेंट्रल एंगल 36 डिग्री होता है। क्वेश्चन में अगर 36 डिग्री दिया हो तो आपको पता होना चाहिए वो 10 परसेंट है, अगर 10 परसेंट दिया हो तो आपको पता होना चाहिए वो 36 डिग्री है। अब यहाँ से तो आप आगे समझदार हो कि मैं बोलूँ पाँच परसेंट निकालो, आधा किया इसको भी आधा कर दो, अठारह परसेंट होगा, अठारह डिग्री होगा। मैं बोलूँ एक डिग्री निकालो, एक परसेंट निकालो, तो यहाँ से निकालो एक परसेंट, एक जीरो नीचे चला जाएगा, कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स, क्योंकि इसका एक परसेंट कितना होगा तीन सौ साठ का, सौ परसेंट इतना, तो एक परसेंट कितना होगा दो पॉइंट पीछे आ जाओ, थ्री पॉइंट सिक्स आ जाएगा। तो अगर आपको ये पता है तो आपको किसका मैंने बोला था, आप सेंटर एंगल निकालो किसका, बी का, तो बी कितना है बीस परसेंट, तो बीस परसेंट का सेंटर एंगल कितना होता है बताओ मुझे, दस परसेंट का थर्टी सिक्स, बीस परसेंट का सेवेंटी टू डिग्री आंसर आ जाएगा। मैं बोलता हूँ सेंटर एंगल निकालो थर्टी फाइव डिग्री का, किसका थर्टी फाइव डिग्री का, और थर्टी फाइव परसेंट का, सॉरी। मैं बोलूँगा यार दस परसेंट का तो मुझे पता है छत्तीस डिग्री होता है, तो मुझे पैंतीस निकालना, तो तीस का निकालो पहले, तो तीस परसेंट कितना होगा, तीन से मल्टीप्लाई किया तो तीस परसेंट हो गया वन जीरो एट डिग्री, और आपको पाँच और चाहिए तो पाँच परसेंट और जोड़ दो, पाँच परसेंट कितना होता है अठारह, टोटल कितना आ गया वन ट्वेंटी सिक्स। तो पैंतीस डिग्री की वैल्यू होती है वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री। तो डिग्री में कैसे कन्वर्ट करते हैं, सीधी सी बात है, जैसे आपको कोई भी परसेंटेज, जैसे मैं बोलता हूँ नाइन परसेंट की कितनी डिग्री होगी, तो आपको पता है कि हंड्रेड बराबर होता है मेरा थ्री सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ से मुझे अगर नाइन बनाना तो एक, एक परसेंट निकालो, वो आएगा थ्री सिक्सटी बाई हंड्रेड, और जो परसेंट चाहिए उसे मल्टीप्लाई कर दो, जीरो से जीरो कट गया, और छत्तीस को नौ से मल्टीप्लाई कर दो, छत्तीस को नौ से मल्टीप्लाई किया कितना आ गया, नौ मल्टीप्लाई तीन कितना होगा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन मतलब दो सौ सत्तर, टू सेवेंटी। आगे देखो नौ मल्टीप्लाई छः fifty four, fifty four, fifty four add कर दो, कितना हो गया दो दो, ये आ गया चार, सात पाँच बारह का तीन दो, ठीक है तीन सौ चौबीस, सात पाँच बारह का एक सौ बीस और दो सौ, तीन सौ बीस और तीन सौ चौबीस, ये आ गया तीन सौ चौबीस, नीचे कितना है? टेन, कितना आ गया थर्टी टू डिग्री, कितना आ गया थर्टी टू डिग्री। तो आई होप आप समझ पाए होंगे इसको। मैं एक बार इसको दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। मैंने बोला नौ परसेंट का सेंट्रल एंगल निकालो, ठीक है, वो थर्टी टू नहीं पॉइंटों में आएगा। जैसे आपको पता है हंड्रेड परसेंट होता है मेरा थ्री सिक्सटी डिग्री, एक परसेंट आएगा थ्री सिक्सटी बाई हंड्रेड, आपको निकालना है नाइन, जीरो से जीरो कट गया।
कितना आता तीन सौ चौबीस और नीचे दस आ गया thirty four point thirty two point four. ये होगा सेंटर एंगल। अगर आपको परसेंटेज दे दी जाए कि इसका सेंटर एंगल बना, मान लो नौ परसेंट का बनाना है तो कितना होगा वो? थर्टी टू पॉइंट नाइन। तो ये चीज़ें आप सीख सकते हो, आप खुद भी आपको समझ होगी। मैं बोलता हूँ फिफ्टीन डिग्री का मुझे सेंटर एंगल बताओ, फिफ्टीन परसेंटेज का। आपको पता है कि तीन सौ साठ टोटल है और नीचे हंड्रेड आया होगा, और जो पूछा उसको मल्टीप्लाई कर दो, कितना कितना आएगा ये? जीरो से जीरो कट गया, दो मल्टीप्लाई पाँच दस, तीन पाँच पंद्रह, ये कट गया आपका अठारह के साथ, और अठारह मल्टीप्लाई तीन कितना होता है? Fifty four degree. अगर आपने मेरे साथ अर्थमेटिक मैथ पढ़ा है तो आपको ये चीज़ पता होगी कि कोई भी चीज़ का यूनिटरी मेथड कैसे निकालते हैं। जैसे आपको कोई चीज़ पता हो, जैसे मैं कोई वैल्यू दे देता हूँ, जैसे आपको मैंने हंड्रेड परसेंट दे दिया, वो तीन सौ साठ डिग्री होता है। अब मैं कुछ भी बोलूँ आपको, मैं बोलूँ मुझे बताओ सेवेंटी टू डिग्री कितना परसेंट होगा, क्या नहीं बता सकते मुझे? यहाँ से सेवेंटी टू निकाल सकते हो? यहाँ से देखो, मुझे एक ही बात पता थी कि दस परसेंट को सिक्स थर्टी सिक्स बोलते हैं, मुझे पता था दस परसेंट को थर्टी सिक्स डिग्री बोलते हैं। मुझे चाहिए सेवेंटी टू डिग्री, मतलब इसको डबल किया हुआ है तो इधर भी डबल कर दो तो बीस परसेंट होगा वो। मतलब अगर सेवेंटी टू डिग्री की बात करूँ तो वो कितना होता है? बीस परसेंट। मान लो आपको कोई डिग्री नहीं निकालना आ रही तो कैसे निकालोगे आप? आप कैसे निकालोगे डिग्री? आपको पता होना चाहिए कि हंड्रेड परसेंट होता है थ्री सिक्सटी डिग्री। चलो मैंने बीच में से आपको बोल दिया, मुझे बताओ आप, ठीक है, सेवनटीन परसेंट की डिग्री, तो आपको पता है ये हंड्रेड नीचे जाएगा, तो आपको सीधा करना थ्री सिक्सटी डिग्री, हंड्रेड नीचे लिख देना और जिसकी बोले उसको मल्टीप्लाई कर देना, बस ये आंसर है, इतनी डिग्री होगा। और मुझे ज़रूरत नहीं अभी आपको कैलकुलेशन सिखाने की, ठीक है। तो ये आपको तो पता होगा ना, इतना दिया हो तो मुझे कुछ निकालना कैसे निकालता हूँ मैं। अगर मैं बोलता हूँ बताओ मुझे वन जीरो एट डिग्री कितना परसेंट होता है, तो मुझे पता है कि तीन सौ साठ डिग्री हंड्रेड परसेंट होता है। मुझे एक सौ आठ चाहिए, ठीक है, एक पहले एक डिग्री निकालो, हंड्रेड के नीचे चला जाएगा थ्री सिक्सटी, सीधा लिखना आपको hundred by three sixty multiply one zero eight, ये आंसर आ गया, ये आपका आंसर आ गया, इतनी परसेंटेज होगा। तो ये सेंटर एंगल होता है, कैसे निकालना होता है आपको इतना पता होना चाहिए कि हंड्रेड परसेंट आपका थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। और अगर आपको कुछ भी निकालना है, आप ऐसे भी बोल सकते हो कि अगर आपको दस परसेंट पता है कि थर्टी सिक्स डिग्री होता है तो आप कुछ भी निकाल सकते हो। और एक परसेंट कितना होता है, three point six degree, three point six degree. मैं आपको बोलता हूँ पंद्रह परसेंट निकालो, आप सीधा बोलोगे दस परसेंट थर्टी सिक्स और पाँच परसेंट और चाहिए, छत्तीस का आधा कर लो और अठारह और जोड़ दिया फिफ्टी फोर डिग्री। मैं आपको बोलता हूँ पच्चीस परसेंट निकालो, आप बोलोगे दस परसेंट होता है छत्तीस, बीस परसेंट हो गया सेवेंटी टू और पाँच परसेंट एक्स्ट्रा जोड़ दो सेवेंटी टू में आप जोड़ दो कितने, अठारह जोड़ दो, कितना हो गया आपका सेवेंटी टू में अगर आपने अठारह जोड़ दिया कितना हो गया आपका सेवेंटी टू में अठारह जोड़ने आपको, आठ हो गए एट्टी और यार छत्तीस प्लस अठारह सेवेंटी टू में अठारह जोड़ने हैं, दस सात आठ नौ, नाइन्टी हो गया ना, ठीक है, कितना हो गया नाइन्टी डिग्री। तो आप सेंटर एंगल निकाल सकते हो, उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। तो देखते हैं, एक सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं, फिर हम उसको कोशिश करते हैं करने की। चलो मैंने आपको क्वेश्चन ये दे दिया आपको चार्ट पूरा। मैंने क्वेश्चन नंबर पहला पूछा, मैंने पूछा बताओ फाइंड रेशियो ऑफ एक्सपेंडिचर, ये सारा खर्चा आपका, find ratio of expenditure between A and B and B and C, A and B and B and C, मतलब ए बी का और बी एंड सी का क्या है। जैसे बोल सकता हूँ A and B is what ratio of B and C, तो ए एंड बी कितना आपका। अब एक चीज़ मैंने बोला था ना, रेशियो और अगर आप क्या निकाल रहे हो परसेंटेज, रेशियो और परसेंटेज निकाल रहे हो, अगर सबका बेस सेम है तो एक चार्ट के अंदर तो आपको ज़रूरत ही नहीं होती इसको उठाने की, इसको उठाने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे बोल सकते हो ए और बी कितना परसेंट है, ए और बी कितना है तीस बीस पचास फिफ्टी फाइव परसेंट। रेशियो निकालना आपको किसके साथ, B and C, B and C कितना तीस और पाँच पैंतीस परसेंट। अब परसेंटेज ब्रेक भी करोगे, ठीक है, अगर आप परसेंटेज ब्रेक करते हो, देखो क्यों जरूरत नहीं होती, अगर आप बोल ऐसे बोलते हो मैं निकाल लेता हूँ, मैं बोलता हूँ फिफ्टी फाइव परसेंट किसका टोटल का कितना सात हज़ार, फिर थर्टी फाइव परसेंट किसका सात हज़ार, तो सात हज़ार से सात हज़ार कट गया, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, तो सीधा फिर भी तो रेशियो वही बचा ग्यारह मतलब पाँच पचपन सात पाँच पैंतीस, आंसर कितना आया इलेवन रेशियो सेवन। तो मैं डायरेक्टली भी कर सकता था ए और बी और बी और सी का रेशियो निकालना, मुझे ये नंबर लेने की जरूरत नहीं है, मुझे डायरेक्ट यहाँ से परसेंटेज ब्रेक करने की जरूरत नहीं है। सीधा देखो तीस ए और बी तीस कितना हो पचपन, और बी और सी कितना है पैंतीस, मतलब पचपन और पैंतीस का रेशियो निकालना था, बस इतना सा क्वेश्चन था, सीधा आंसर। तो आपको डीआई के अंदर जो चीज़ें सीखनी है वो यही है कि आपको क्वेश्चन में कितनी चीज़ को कैलकुलेट करना है, किसको नहीं करना। मोस्ट ऑफ द केसेस में पाँच में से तीन क्वेश्चन इजी आएंगे, दो क्वेश्चन अच्छे होंगे जिसके लिए आपको थोड़ा कैलकुलेशन अच्छा करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है, कहाँ पे मुझे कैलकुलेशन करनी है कहाँ पे नहीं। एक बच्चा होगा वो पूरा परसेंटेज निकाल के वैल्यू निकाल के उसको काट के फिर भी आंसर देगा, एक बच्चा होगा वो डायरेक्ट भी आंसर देगा, तो सिलेक्शन उसी का होगा जो डायरेक्ट आंसर देगा, ठीक है, डायरेक्ट वही। Okay, let's see the question number two. Question number two इसी डीआई के ऊपर डालता हूँ। क्वेश्चन ये है, बताओ ए is what percentage of B, A B का कितना परसेंटेज है। तो देखो मैंने मोर लेस डिक्रीज इंक्रीज कुछ नहीं बोला, मैंने सीधा बोला कि ए बी का कितना परसेंटेज है, मतलब ए कितना है पच्चीस परसेंट है और बी कितना है, ए बी का बी कितना है आपका, बी कितना है तीस परसेंट। तो ए बी का कितना परसेंट है, तो बी नीचे रख दो। अगर इसका परसेंट है, अब एक बच्चा क्या होगा, वो ऊपर वाले का पहले पच्चीस परसेंट नंबर को बीच में इंक्लूड करेगा, पहले ऊपर वाले का वो आप डायरेक्ट यहीं से निकाल सकते हो, मल्टीप्लाई सौ करो आंसर आएगा। फिर मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। पाँच पचा पच्चीस, छः पंचा तीस। अब आपको पता है कि एक बटा पाँच, अब इसको भी छोड़ो, आपको पता है कि एक बटा छः कितना होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स। आपको कितना मल्टीप्लाई पाँच से करना है, तो आप ऐसे बोल सकते हो सोलह मल्टीप्लाई पाँच एट्टी, छः पंजा तीस, मतलब तीन एक्स्ट्रा हो जाएगा, एट्टी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, तो एट्टी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा। आपको मैंने सिखाया था ना एक बटा छः कितना होता है सोलह दो बटे तीन। अब ये दिमाग में चलनी चाहिए, आपको पाँच बटा छः चाहिए था, मतलब आपको सोलह दो बटे तीन को पाँच से मल्टीप्लाई करना था। सोलह पंजा अस्सी, पाँच मल्टी दो दस, नीचे तीन, तो यहाँ से भी तीन एक्स्ट्रा बाहर आ जाएगा। अगर आपको अभी भी ये समझ नहीं है तो फिर आपको अभी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। देखो टेन बाई थ्री को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, थ्री वन बाई थ्री, तो मतलब तीन कंप्लीट है ना, तो एट्टी में तीन ऐड हो गए, कितना हो गया एट्टी थ्री, और आगे बच गया एक, तो एक बटा तीन, मतलब eighty three point three three percentage. यहाँ पे एक तो मैंने सीधा बोला कि ए बी का कितना परसेंटेज है, तो एक तो मैंने सीधा ले लिया ए पच्चीस और बी का कितना परसेंट, बी नीचे रख दिया। जब मैंने कैलकुलेट करा तो फाइव बाई सिक्स को मुझे कैलकुलेट करवाने की जरूरत नहीं है आपको कि मल्टीप्लाई सौ करो क्या आएगा। आप इसको दिमाग के अंदर सोच सकते हो कि एक बटा छः होता है कितना, sixteen two by three percent. पता आपको, आपको पाँच बटा छः चाहिए तो मतलब एक्स्ट्रा पाँच से मल्टीप्लाई करना है, सोलह पंजा अस्सी और यहाँ से तीन एक्स्ट्रा आ गया eighty three one by three. बस इतना टाइम लगता है इसको करने में, इसको करने में इतना टाइम लगता है। अब वही एक बच्चा होगा वो क्या करेगा, देखो मैं डायरेक्ट नंबर क्यों नहीं लिए, एक बच्चा होगा वो क्या करेगा, मैं ये सिर्फ आपको चीज़ों की रिवाइज करवा रहा हूँ, परसेंटेज मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है, मुझे लगता नहीं है कि आपको ये चीज़ें करवानी पड़ेगी, मैं क्वेश्चन में भी बता सकता था, लेकिन मुझे लगता है कुछ बच्चे पूरा टच में नहीं होते हैं, वो चीज़ों को स्किप कर देते हैं, दिमाग से उनसे स्किप हो गया होता है। तो अब मैं इसको दूसरे तरीके से बताऊँ, कुछ बच्चे इसको ऐसे करेंगे, ए पच्चीस परसेंट वो बोलेगा, ए पच्चीस परसेंट आप पहले निकालेगा वो किसका, सात हज़ार का, पहले वो इसका पच्चीस परसेंट निकालेगा, फिर वो तीस परसेंट भी निकालेगा, फिर जो जो भी नंबर आएगा फिर वो देखेगा कि ये इसका कितना परसेंट है, एक इस नंबर को ऊपर रखेगा, नीचे रखेगा, फिर मल्टीप्लाई सौ करके फिर परसेंटेज में घूम के आएगा वो। तो जब मैं इसको ऐसे करता हूँ, मुझे पता है पच्चीस परसेंट निकालना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो twenty five by hundred into seven thousand, और ये पच्चीस परसेंट आ गया, ये बी का कितना परसेंट है, तो बी को भी इसको ऐसे निकालूंगा तीस बटा हंड्रेड इंटू सेवन थाउजेंड। आप देखो सेवन पहले कट गया, सौ सौ से कट गया, तो बाद में मल्टीप्लाई करने के जब परसेंटेज बनाया तो मल्टीप्लाई सौ आना था ना, तो ये तो फिर वही बच गया जो मैंने आपको करवाया कि twenty five by thirty multiply hundred, मतलब एक ही बेस है, आप डिक्रीज इंक्रीज डिफरेंस सीधा निकाल सकते हो, आपको ज़रूरत नहीं है कैलकुलेट करने की। चलो आज की क्लास में यही पे ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्लास में मैं एक साथ दो डी आई लेके हम क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। अभी तक मैंने आपको सिर्फ परसेंटेज का बेस और थोड़ी चीज़ें मैंने आपको बताया कि डी आई कैसे पूछी जाती है, ठीक है। इसमें आपको सीखना है डिक्रीज इंक्रीज मोर लेस, और सीधा A is what percentage of B, B is what percentage of A, नीचे ऊपर किसको रखना होता है। तो चलिए ध्यान रखिए अपना, अब हम रेगुलर क्लास को करेंगे, चार पाँच दिन में डी आई भी खत्म करेंगे, प्लस आपकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस भी करेंगे। तो चलिए ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care, God bless you.